ताम अलेकुम नादरीन आज हम आपको कोईटा कारी प्याला टी स्टॉल होटिल के पर लेकर आए हैं यह अब पाकिस्तान के अंदर इनकी ग्रोथ यह ना वह फिनॉमेनल है बहुत ही स्पीड से इनकी ग्रोथ हो रही है रीजन यह है कि अच्छा खाना है और इनके पास नॉर्मली इस ताइब के चीज़ होती है जिस तरह अंडा पराठा हो गया चाय हो गया पहतरीन चाय अवेलिबल है इस वक्त जो है ना यहां पर सारे के सारे मुस्रूफ हैं सफाई करने में और हर चीज़ इनकी साफ सुतरी है कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो गंदी मेली या खराब हो तो उसके लिहाद से यह देखें यह पराठे बन रहे हैं एक्सपर्ट है पराठे बनाने में तो आप चीज़ अर उसके आप स्पीड चे करें कि तर लिए क्तने पराठे बनाते हैं और इसके ओपर जो अंड़ा चिपकाने वाला जो अए वो अंड़ा चिपकाने के साइंस बड़ी है यह अंड़ा चिपका कर दिखाएंगे तो बंदा हरान जाता है इनोंने ग्लू अलाध चाहे बनती है बिलकुल जिस तरीके से पिशावर में एक दोर में बनती थी चाहे और जो है न कहते हैं उनका यह फिट किसम काम हो रहा है चाहे हो गई फिकी चाहे मिठी चाहे हरतरा की चाहे वेलेबल है इसके इलावा यहां पर लेसी भी अवेलेबल है और छोले जिनके बहुत जबर्दस होते हैं यही इनकी में बज़ा है गरीब आदमे के लिए मतवस्त अब के के लिए छोले वगारा जो है वो सबसे ज़्यादा एनरजी की चीज़ है एनरजेटिक रश इनके पास दबा कर है क इन्हों ने पाकिस्तान में टी स्टाल को कब जो जो जैसे कहते हैं ट्रेंड को दोबारा रिवाइव किया है जहां पर लोगों का मिल बैठने का एक जरिया भी बने है और जो हैना इसमें काम्याबी भी इनको हासिल होगी है बहुत शुक्रिया